नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। आज मैं आप सभी को class 10 का मैथ का exercise 1.3 के question number 2 के हल करके बताऊंगा। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो देखिए क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि three plus two root five एक अपरिमेय संख्या है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इस तरह के कोई भी ना कोई क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में जरूर आता है। तो देखिए सबसे पहले इसको पता है कि हम उल्टा मान लेते हैं, पिछला क्वेश्चन में भी इसी तरीके से माने हैं। तो अपरिमेय है तो इसको हम मान लेंगे परिमेय है। तो लिख लेते हैं, माना कि माना कि three plus two root five एक परिमेय है, परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है। समझ गए, माना कि three plus two root five क्या है, परिमेय संख्या है। तो परिमेय है तो आपको पता होगा ये किसके बराबर होगा, three plus two root five ये बराबर होगा पी बटे क्यू के। आपको पता है अगर परिमेय संख्या हो तो किसके बराबर होता है, पी बटे क्यू के बराबर होता है, जहां पी और क्यू सअभाज्य है, सअभाज्य है, सअभाज्य है। इसका मतलब क्या है कि पी और क्यू का उभयनिष्ठ गुणनखंड एक है। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि पी और क्यू का मसा कितना आएगा, एक आएगा। समझ गए ना। तथा b is not, q is not equal to की q है, लिखेंगे q is not equal to zero है, यानी q के मान जीरो नहीं होगा कभी। आप, आपको पता है कि p बटे q परिमेय संख्या है तो q के मान कभी जीरो नहीं होता है। P बटे q के जगह आप a बटे b भी मान सकते हैं, ठीक है। अब चलिए क्या करना है, three plus two root five है बराबर p बटे q। इसको हम क्या करेंगे, टू रूट फाइव इधर रहने देंगे और p बटे q और इधर प्लस है तो इधर आएगा तो माइनस तीन हो जाएगा। तो टू रूट फाइव इसको घटाव कर दीजिए तो लसक क्यू होगा, क्यू पी और थ्री में क्यू से गुना करेंगे तो माइनस थ्री क्यू, ठीक है। उसके बाद क्या है, रूट फाइव है इधर गु-, इधर गुना में है तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में, तो पी माइनस थ्री क्यू और इसमें गुना हो जाएगा, टू में क्यू से गुना हो जाएगा टू क्यू। आप समझ जाए, ऐसे भी टू में क्यू से गुना कर देंगे क्या हो जाएगा, टू क्यू। तो अब देखिए यहाँ आप इसको समझ सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ देखिए गौर से, यह क्या है, परिमेय है, यह बटे में है, यह क्या है, परिमेय है, और यह रूट पाँच क्या है, अपरिमेय है। तो परिमेय और अपरिमेय कभी बराबर होगा? नहीं होगा। आपको पता है कि इधर परिमेय है तो ये भी क्या होना चाहिए, परिमेय, लेकिन यह देखिए क्या है, अपरिमेय है, यानी यह दोनों बराबर नहीं है। तो हम जो माने हैं वो क्या है, गलत है, ये परिमेय संख्या नहीं, क्या है, अपरिमेय है। ठीक है, तो लिख दीजिए, यहाँ लिख देंगे चूंकि p माइनस थ्री क्यू बट्टे टू क्यू एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय परिमेय संख्या है तथा रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है। तो यह दोनों संभव है कि बताइए ये परिमेय संख्या होगा? कभी संभव नहीं है। ठीक है ना, यह दोनों आपस में कभी बराबर नहीं होगा। ठीक है, यानी यह संभव नहीं है, जो असंभव है, यानी कभी बराबर नहीं होगा, असंभव है। इसीलिए हमारी मान्यता, इसलिए हमारी मान्यता गलत है। गलत क्योंकि हम क्या मान दिए थे, परिमेय माने थे, तो ये दोनों आपस में कभी बराबर नहीं होगा। ठीक है, अतः हमारी मान्यता गलत है, इसलिए हमारी मान्यता गलत है। अतः three plus two root five एक अपरिमेय संख्या है, है। आप इसी तरीके से आसानी से बना सकते हैं। कुछ बात लिखना होता है जो आप माइंड में सेट कर लीजिएगा, हमेशा लिख लीजिएगा। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा, और समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।